हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल INVESTMENT के बाजार पर। दोस्तों, medi assist के स्टॉक में आज गिरावट होती हुई देखने को मिली है। कल बाजार में दोस्तों साढ़े तीन सौ पॉइंट की गिरावट थी, लेकिन अपना जो medi assist का शेयर था उसमें शानदार तेजी थी और लगभग 518 तक के हाई देखने को मिले थे। तो डेफिनेटली यहाँ पर दोस्तों कहीं ना कहीं आज स्टॉक के अंदर प्रॉफिट बुकिंग अपने को होती हुई देखने को मिली है। प्लस यहाँ पर दोस्तों तेज़ी की असली वजह भी जानने को मिली है, क्योंकि कुछ फंड इन्वेस्टर्स की तरफ से, ब्रोकिंग हाउसेस की तरफ से यहाँ पर बाइंग आती हुई देखने को मिली है medi assist के अंदर, जिसके चलते अपने को वो स्पाइक बनता हुआ देखने को मिला। उस स्पाइक पर बात करेंगे और अब आगे की क्या रणनीति आपकी होनी चाहिए medi assist के अंदर, क्या अपने को भी प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए या फिर कुछ क्रूशियल लेवल्स का वेट करना चाहिए, सब पर बात करेंगे इस वीडियो में। तो बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले अगर आज के बाजार की बात करें तो ऐसा ही अर्लियर सेट बाजार में आज चौतरफा शॉर्ट कवरिंग बनती हुई देखने को मिली है। खास तौर पर मिड कैप निफ्टी और निफ्टी स्मॉल कैप ने जितनी गिरावट करी बीते दिन, उतनी ही तेजी आज बाजार करते हुए देखने को मिले। तो अच्छा दिन आज बाजार के नजरिए से रहता हुआ देखने को मिला है। वहीं medi assist की अगर बात करेंगे तो टू ढाई मिलियन के आसपास की वॉल्यूम आई है, ऑलमोस्ट 16 मिलियन से ढाई मिलियन, तो वॉल्यूम में एक बड़ा डिप देखने को मिला और कहीं ना कहीं इसका इंपैक्ट जो है स्टॉक में ज़रूर पड़ा है। स्टार्टिंग में स्टॉक की ओपनिंग पॉजिटिव होती है, 479.85 तक की भी तेज़ी बनती हुई देखने को मिलती है, क्योंकि यहाँ पर खबर निकल कर आई थी Canara Robeco MF Goldman Sachs buy stake in medi assist. तो कुल मिलाकर अगर बात करें तो Nomura India investment mother fund, BNP Paribas Ardbridge, White Oak Capitals mutual funds were also the buyers in the medi assist health care. तो यहाँ पर काफ़ी सारे आप कह सकते हैं ब्रोकिंग हाउसेज ने बाइंग करी थी, जिसका इंपैक्ट स्टॉक में पॉजिटिव पड़ा। खुलते ही दोस्तों स्टॉक ने तेजी करी, धीरे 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 करके 475 तक की तेजी बनी, लेकिन उसके बाद यहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग हावी होती हुई देखने को मिली है। अगर अपन बात करेंगे आज के इंट्राडे हाई की तो चार सौ अस्सी रुपये का आज का इंट्राडे हाई और चार सौ बावन का इंट्राडे लो है। तो ये अब डेफिनेटली अपन कहेंगे कि कहीं ना कहीं वो जो ट्रिगर बना था अपसाइड का वो अब खत्म होता हुआ देखने को मिल रहा है। नीचे मैं अब यही कहूँगा कि फोर फिफ्टी रुपीज़ का लेवल अब वो मेक और ब्रेक लेवल रहने वाला है कल के दिन। चार रुपये का ये ज़्यादा से ज़्यादा जोन है, अगर उसके नीचे 450 के नीचे शेयर फिसलता है तो इमीडिएट टारगेट जो आएगा नीचे 440 का आएगा, और वो 440 का अगर लेवल स्टॉक तोड़ता है तो डायरेक्टली 418 का, जो कि स्टॉक का 52 वीक लो है, वो स्टॉक अपना टच करके दिखा सकता है। तो अब काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है दोस्तों स्टॉक का लेवल। एंड यहाँ पर अगर अपन बात करेंगे स्टॉक के इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल्स की, तो एज अर्लियर सेट 440 का सपोर्ट लेवल है, उसके बाद 430 एंड डायरेक्ट 402। तो ये आप डेफिनेटली आपको ध्यान रखना होगा। आईपीओ वाले स्टॉक में जनरली करेक्शन डेफिनेटली आता हुआ देखने को मिलता है 2-3 दिन के अंदर। तो हो सकता है कि अगर यहाँ से करेक्शन कंप्लीट हो गया तो कल 460, 465 के ऊपर एक अच्छा जोन है, वहाँ से तेज़ी बनती हुई देखने को मिल सकती है। तो ओवरऑल अगर अपन मोमेंटम की बात करेंगे तो आज जिस हिसाब से हायर लेवल से स्टॉक श्रेड हुआ है लगभग 20 पॉइंट्स, वो डेफिनेटली यहाँ पर अपने को कल के दिन नहीं होता हुआ देखने को मिल सकता है अगर स्टॉक हायर साइड पर 460 के लेवल ब्रेक करता हुआ देखने को मिले। बाकी अगर प्रॉफिट बुकिंग की बात करें तो डेफिनेटली आप अपने स्टॉप लॉसेस ट्रेल करते रहिए। अगर कल बाजार में तेज़ी होती है फिर से तो अपने स्टॉप लॉसेस पर आप स्ट्रिक्ट रहिए और स्टॉप लॉसेस ट्रेल करते रहिए। हायर साइड पर अगर 460 जाता है तो आपका स्टॉप लॉस 455 का रहना चाहिए। अगर 465 जाता है तो 460 पर स्टॉप लॉस रखना चाहिए। तो पाँच रुपये की रेंज का आप स्टॉप लॉस रखिए। बाकी आप अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से ही पूछ कर ही प्रॉफिट बुक करें। बाकी ओवरऑल अगर अपन देखें यहाँ पर ब्लॉक डील्स की, तो दो ब्लॉक डील्स आज शेयर में बनती हुई देखने को मिली है। 12.18% की तेजी जो है आज, 12.18% की गिरावट जो है इसकी स्टॉक की हो चुकी है हायर लेवल से। एंड ओवरऑल अगर अपन स्टॉक के चार्ट्स की बात करेंगे तो दोस्तों medi assist के चार्ट्स पर मैं आ गया हूँ और यहाँ पर आप देख सकते हैं स्टार्टिंग में खुला ही ऊपर था, फिर आप कह सकते हैं हायर लेवल से काफ़ी बड़ा ब्रेकडाउन इस काउंटर में बना है और हर राइज में यहाँ पर सेलिंग आई है, बट एट द एंड अगर आप देखेंगे तो एक स्पाइक बनने की कोशिश ये काउंटर कर रहा था। तो कल की आपको स्ट्रैटेजी दिखा देता हूँ। कल की स्ट्रैटेजी होगी दोस्तों कि 460 का जो लेवल है उसका अपन वेट करेंगे। 460 के नीचे अपन बाइंग नहीं करेंगे। 460 अगर एक बार टूटेगा तो आप बाइंग के बारे में सोचेंगे। और हाइयर साइड पर अपन लेवल्स की बात करें तो पहला लेवल आएगा चार सौ पैंसठ रुपये का, दूसरा लेवल आएगा दोस्तों 470 और तीसरा लेवल आएगा 475। इन तीनों रेंज के लिए दोस्तों आपको बाइंग करनी है। कंडीशनल बाय होगा 460 के ऊपर। नीचे में अगर अपन स्टॉप लॉस की बात करेंगे तो नीचे में दोस्तों 450 से 445 का आप इस काउंटर में स्टॉप लॉस रखिए, क्योंकि अगर वो लेवल टूटता है तो नीचे में दोस्तों गिरावट बड़ी हो सकती है। बाकी आरएसआई की बात करें तो 54 के जोन्स पर है आरएसआई, तो ना तो आरएसआई ओवरबॉट जोन में ना आरएसआई ओवरसोल्ड जोन में, ठीक ठीक ठाक रेंज में आरएसआई ट्रेड कर रहा है। तो ये इंडिकेशन दे रहा है कि अच्छी तेजी अपने को इस काउंटर बनती हुई देखने को मिल जाएगी। तो होप सबको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you this video.